अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, 2nd year biology में आज हमारा फोर्थ लेक्चर है चैप्टर 24 evolution का। और आज का हमारा टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग है, Inheritance Of Acquired Characteristics। ये Inheritance Of Acquired Characteristics दरअसल एक थ्योरी का नाम है और ये थ्योरी पेश की थी जीन बैप्टिस्ट डी लैमार्क ने, जिसको सिंपली हम लैमार्क भी कहते हैं। ये लैमार्क की थ्योरी का नाम है, यानी थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन है ये भी। जैसे डार्विन की थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन है, ऐसे ही लैमार्क की थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन भी है। बल्कि सबसे पहली जो थ्योरी एवोल्यूशन के ऊपर पेश की थी वो की ही लैमार्क ने थी, ठीक है। और एक बात और कि 18वीं सदी के एंड पर बहुत सारे साइंटिस्ट इस बात पर बिलीव करना शुरू हो गए थे कि एवोल्यूशन हुई है, यानी जिस तरह से ज़मीन इवॉल्व हुई है, अर्थ के अंदर चेंजेस आई है, इसी तरह से लाइफ के अंदर भी चेंजेस आई है। जानदार भी पहले ऐसे नहीं थे जैसे अब हैं। अब बात करते हैं इस थ्योरी की। तो सबसे पहले तो लैमार्क कौन था? He was in charge of invertebrate collection at Natural History Museum of Paris, यानी पेरिस जो है ये फ्रांस का एक शहर है, वहाँ पर एक म्यूज़ियम है जिस म्यूज़ियम का नाम है नेचुरल हिस्ट्री म्यूज़ियम। वहाँ पर इनवर्टिब्रेट कुछ रखे हुए होते हैं म्यूज़ियम के अंदर, नेचुरल हिस्ट्री म्यूज़ियम के अंदर, तो उनका इंचार्ज था ये, यानी वहाँ पे इसकी ड्यूटी थी, ये वहाँ पे काम करता था। तो वहाँ पे इसने डिफरेंट जानदारों को देखा, उनके अंदर वेरिएशंस को देखा और फिर इसने एक थ्योरी पेश कर दी, put forward his theory in 1809। और 1809 दरअसल वही साल है जिस साल डार्विन बॉर्न हुआ, यानी डार्विन की पैदाइश का साल भी 1809 ही है। तो लैमार्क डार्विन का दरअसल एक प्रीडेसर था, उससे पहले आया था। इसने ये थ्योरी, ये पहली बार कोई थ्योरी थी जो एवोल्यूशन के ऊपर पेश हुई थी। इससे पहले साइंटिस्ट बिलीव तो करते थे कि एवोल्यूशन हुई है, लेकिन उसके बारे में कोई मैकेनिज्म नहीं दे सके। तो लैमार्क ने एक मैकेनिज्म भी दिया कि एवोल्यूशन जो है वो पॉसिबली किस तरीके से हुई है, जानदारों में चेंजेस कैसे आती हैं। तो इसकी थ्योरी के दो मेन पॉइंट है, ये बुक पे बने हुए नहीं है, आपने बना लेने हैं। इसकी थ्योरी का पहला पॉइंट है use and disuse of organs. Use and disuse यानी ऑर्गन्स को इस्तेमाल करना और इस्तेमाल ना करना। दूसरा इसका पॉइंट है Inheritance Of Acquired Characteristics। बहुत आसान थ्योरी है, मैं आपको समझाऊंगा तो आपको खुद समझ आ जाएगी बड़ी ही इजीली। अब पहले पॉइंट को एक्सप्लेन करते हैं, use and disuse of organs. देखिए, यूज़ का मतलब होता है इस्तेमाल और डिसयूज़ का मतलब होता है इस्तेमाल ना करना। अब पहला पॉइंट का मतलब ये है कि those organs of body which are more used, जो ज़्यादा इस्तेमाल हो, विच आर यूज्ड एक्सटेंसिवली, ऐसे ऑर्गन जो ज़्यादा इस्तेमाल हो, बिकम स्ट्रॉन्गर, वो मजबूत हो जाते हैं, एंड मोर डेवलप, और ज़्यादा डेवलप भी हो जाते हैं। And those organs which are not much use become extinct, जो ज़्यादा इस्तेमाल ही ना किए जाए वो आहिस्ता आहिस्ता वीक हो जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं। इसकी बड़ी इंटरेस्टिंग हमारे पास मिसाल है। पहले मैं खुद से आपको एग्जांपल देता हूँ। बॉडी बिल्डर के मसल आपने देखे होंगे, जो लोग बॉडी बिल्डिंग करते हैं उनके मसल्स जो हैं वो आम लोगों के मुकाबले में बहुत ज़्यादा डेवलप होते हैं। इसकी वजह ये है कि वो मसल्स का इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं। तो यही हम कह रहे हैं कि जिस ऑर्गन को ज़्यादा यूज़ किया जाए वो ज़्यादा डेवलप हो जाएगा। लैमार्क ने एक यहाँ पे मिसाल दी है ब्लैक स्मिथ के, ब्लैक स्मिथ के बाइसेप की। अब ब्लैक स्मिथ कहते हैं लोहार को, बाइसेप जो है, बाइसेप उसका यानी कि जो बाजू है वो बड़ा हो जाता है, जिसको हम डोला कहते हैं, वो बड़े हो जाते हैं। वो क्यों बड़े हो जाते हैं? क्योंकि उसका काम मुशक्क़त वाला है, वो मुसलसल इन बाइसेप्स को यूज़ करता है, तो उसके बाइसेप आम बंदे के मुकाबले में डेवलप हो जाते हैं। यानी कोई भी ऑर्गन जिसको ज़्यादा यूज़ किया जाए वो ज़्यादा डेवलप हो जाएगा। अगर टांगों को एक बंदा ज़्यादा यूज़ करेगा तो उसकी लेग्स ज़्यादा डेवलप होंगी। अगर कोई बंदा बिल्कुल एक्सरसाइज ही नहीं करता उसके मसल डेवलप नहीं होंगे, वो बड़ा वीक सा बंदा होगा, उसके मसल्स जो हैं बाइसेप जो है वो बिल्कुल भी नज़र नहीं आएंगे। तो ये है use and disuse of organ. Jin organ को ज़्यादा यूज़ किया जाएगा they become more stronger and more developed, and those organ which are not used become deteriorate, वो ख़त्म हो जाएंगे। अब आते हैं इस थ्योरी के सेकंड और मेन पॉइंट की तरफ, Inheritance of these acquired characteristics. Acquired का मतलब होता है हासिल करदा, हासिल करदा। एक्वायर्ड यानी कि अब जानदार ने माहौल के अंदर रहकर ये जो नए करैक्टर हासिल किए हैं इनकी क्या होगी? इनहेरिटेंस। इनहेरिटेंस का मतलब होता है नेक्स्ट जनरेशन में उनका ट्रांसफ़र हो जाएगा। ठीक है, मसलन कहने की बात, इस बात के कहने का ये मतलब है कि एक ब्लैक स्मिथ के जो बाजू हैं वो बड़े हो चुके हैं, तो वो अपने बेटे को भी वो ट्रांसफ़र कर देगा जीन्स के ज़रिए से। ठीक है, तो these acquired characteristics are transfer to next generation. इस तरह से चेंजेस आती है, यानी फादर ने कोई करेक्टर अटेन किया, उसने आगे सन को या जो भी उसकी प्रोजनी है यानी जो भी उसकी नस्ल है उसको दिया, उन्होंने आगे नस्ल को दिया, यूं एक जानदारों के अंदर चेंज आना शुरू हो गई।
जानदार जैसे पहले थे वैसे नहीं रहे। जहाँ पे उसने मिसाल भी दी, मिसाल उसने दी जिराफ की। जो जिराफ है यानी कि जो ज़राफ़े हैं, इनकी गर्दन काफ़ी ज़्यादा लंबी होती है। आपने ज़राफ़ों को देखा होगा कि इनकी गर्दन बहुत ज़्यादा लंबी होती है। तो लैमार्क ने इसके बारे में एक थ्योरी दी। इसकी थ्योरी ये थी कि ज़राफ़े दरख्तों के पत्ते खाया करते थे। पहले पहले इसने कहा कि दरख्त छोटे हुआ करते थे तो ज़राफ़े इजीली यहाँ से पत्ते खा लेते थे, उनकी गर्दनें इतनी लंबी नहीं थी, वो इजीली पत्ते यहाँ से खा लेते थे। फिर क्या हुआ, आहिस्ता आहिस्ता दरख्त भी बड़े होने, दरख्तों की भी इसने कहा कि एवोल्यूशन हुई, दरख्त बड़े होने शुरू हो गए। अब जैसे जैसे दरख्त बड़े होते गए, ज़राफ़े की गर्दन यहाँ तक नहीं थी पहुँचती। अब क्या हुआ, उन्होंने नेक का यूज़ ज़्यादा कर दिया, यानी मोर यूज़ ऑफ नेक। पहला point, more use of neck. तो क्या होगा, उनकी नेक, उन्होंने नेक की जब स्ट्रेचिंग शुरू की, ऊपर की तरफ उसको खींचना शुरू किया, तो उनकी नेक लंबी हो गई। एक जनरेशन की नेक कुछ लंबी हुई, उन्होंने ये करैक्टर अगली जनरेशन को दिया, उन्होंने मज़ीद स्ट्रेचिंग की, उनकी गर्दनें और लंबी हुई, उन्होंने ये करैक्टर अपनी अगली नस्ल को दिया। तो यूँ आज के जो मॉडर्न डे जिराफ है वो वजूद में आ गए, जिनकी गर्दनें दुनिया में सबसे ज़्यादा लंबी गर्दन ज़राफ़े की होती है। तो ये लैमार्क की थ्योरी है। एक एग्जाम्पल और मैं अपने पास से देता हूँ। इसने सांपों की लेग्स के बारे में भी एक्सप्लेन किया। इसने कहा कि सांपों की लेग्स पहले हुआ करती थी, फिर क्या हुआ कि सांपों को ख़तरा पैदा हो गया, किसी उनके जो शिकारी होता है, कोई ऐसा शिकारी आ गया जिसने सांपों का शिकार करना शुरू कर दिया। अब सांप क्या करते थे, बिलों में घुस जाते थे, पत्थरों के पीछे छुप जाते थे, छुपे रहते थे सारा दिन, बहुत कम बाहर निकलते थे। और जब निकलते थे तब भी टांगों का यूज़ नहीं करते थे, बल्कि बॉडी को ज़मीन के ऊपर घसीट कर चलते थे। तो इस तरह सांपों ने टांगों का डिसयूज़ किया, इस्तेमाल नहीं किया, तो ग्रेजुअली सांपों की टांगें ख़त्म होती चली गई और आज के मॉडर्न डे स्नेक वजूद में आए, जिनकी टांगें है ही नहीं या एक वेस्टिजियल ऑर्गन्स के तौर पर है। ये लैमार्क की थ्योरी है। अब बेसिकली ये थ्योरी गलत है। गलत क्यों है? क्योंकि हम जानते हैं कि एक्वायर्ड कैरेक्टरिस्टिक्स, क्योंकि हम जानते हैं acquired characteristics are not transferred. जो जानदार खुद करैक्टर हासिल करे वो अगली नस्ल में नहीं जा सकता। Only those characteristics are transferred which are in genes. अगर बाइसेप खुद बाजू अटेन कर लेता है तो ये बाजू, ये बाइसेप उसके बेटे के अंदर नहीं जाएंगे, बल्कि उसके बेटे को दोबारा से अटेन करना पड़ेगा। इसी तरह अगर ज़राफ़ा एक गर्दन अपनी लंबी कर भी लेता है तो वो अगली नस्ल को नहीं दे सकता, क्योंकि ये करैक्टर जीन्स में नहीं है।
सिंपली सादा मिसाल ले, एक बंदा बॉडी बिल्डर है, वो अपने मसल्स डेवलप कर लेता है, तो क्या जब उसका बेटा पैदा होगा उसके भी मसल वर्जिश के एक्सरसाइज के बगैर ही डेवलप हो जाएंगे? तो नहीं, बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं है। जो करैक्टर कोई जानदार एनवायरनमेंट में रहकर अटेन करे वो अगली नस्ल में नहीं जाता। इसलिए थ्योरी क्या हो गई? रॉन्ग। साइंटिफिकली ये थ्योरी गलत है क्योंकि Inheritance Of Acquired Characteristics हो ही नहीं सकती। इस थ्योरी को वैसे गलत भी किया था एक साइंसदान जिसका नाम था ऑगस्ट वाइजमैन। ऑगस्ट वाइजमैन ने क्या किया था, उसने कुछ चूहे लिए, हर नस्ल में चूहों की दुम काट दी, पहले दो चूहों की समय दुम काट दी, फिर उनका क्रॉस कराया, जब उनके आगे बच्चे पैदा हुए उनकी दुम थी, तो उसने जो चूहे पैदा हुए उनके फिर से दुम काटी, फिर उन्होंने नस्ल बढ़ाई आगे फिर दुम थी। तो इसका मतलब है कि जो करैक्टर जानदार इन्वायरमेंट में रहकर अटेन करे वो तो अगली नस्ल में नहीं जाता। अगली नस्ल में कौन से करैक्टर जाते हैं? Which are present in genes. तो लैमार्क गलत था, ये थ्योरी गलत है।